अगर आपके शरीर में वॉट हो रहे हैं, ऐसे दिखते हैं, अगर ये हो रहे हैं आपके शरीर में तो तीन सिंपल टिप्स बताऊंगा, इनको आप ट्राई करिए, इफेक्ट होगा ही होगा, कोई हार्ड ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं है। सिंपल टिप्स बताऊंगा, फॉलो करिए। कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कौन सी आपने ट्राई की, कितने दिन में आपको इफेक्ट मिला, क्योंकि मुझे पता है इफेक्ट मिलेगा ही मिलेगा। वॉट्स होते क्यों हैं? ये होते हैं ह्यूमन पेपिलोमा वायरस की वजह से। ये वायरस जब हमारी स्किन पर इफेक्ट करने लगता है तो ये क्या करता है, अपने चारों ओर हार्ड स्किन की लेयर बना लेता है और ये अपने लिए किला जैसा बना लेता है जिसके अंदर ये छुप के बैठ जाता है कि ये लंबी लाइफ जिए। जितने स्किन के बाहर दिख रहे होते हैं उतने ही स्किन के अंदर होते हैं। इसीलिए जो भी मैं आपको तीन रेमेडी बताऊंगा उसको ट्राई करने से पहले आप बाहर की डेली स्किन को थोड़ा सा स्क्रैच करेंगे, फिर जो भी मैं बताऊंगा उसको आप अप्लाई करेंगे और मसाज करना है दो से तीन मिनट की, ये पूरा अंदर तक सोख ले, उसके बाद आपको उसे बैंडेज से कवर कर देना है या फिर जो डॉक्टर टेप होता है उससे भी आप कवर कर सकते हैं। तो मेरी पहली टिप है कि कैस्टर ऑयल लीजिए और बेकिंग सोडा यानी कि खाने वाला सोडा वो लीजिए, बहुत आसानी से मिल जाएगा, बाज़ार में जाके कहिए बेकिंग सोडा चाहिए, वो आपको दे देगा। उसको लीजिए, कैस्टर ऑयल एरेंट का तेल लीजिए, दोनों को मिक्स करिए, आधा चम्मच आधा चम्मच लेके दोनों को मिक्स कर सकते हैं। मिक्स करके ऐसा होना चाहिए जो टूथपेस्ट होता है वैसा दिखना चाहिए। जब वैसा दिखेगा तब आपको उसको अप्लाई करना है। अप्लाई करने से पहले जैसे मैंने कहा बाहर की जो स्किन है उसको थोड़ा सा आप छिल लीजिए, उसके बाद आपको अच्छी तरह से मसाज करनी है। यहाँ पर दो से तीन मिनट तक मसाज करके इसको कवर करके रख दीजिए। दिन में दो बार लगा सकते हैं, सुबह और शाम को। इतना कर लीजिए, इफेक्ट आपको मिल जाएगा। बहुत लोगों को मिला है, दस दिन के अंदर मिल जाता है किसी को, किसी को चार दिन के अंदर, किसी को महीना लग जाता है। ये आपकी इम्यूनिटी के ऊपर है। दूसरी मेरी सिंपल टिप है एप्पल साइडर विनेगर। बाज़ार जाइए, कहिए एप्पल साइडर विनेगर चाहिए, अच्छी क्वालिटी का खरीदिएगा जिसमें पाँच से आठ परसेंट एप्पल साइडर विनेगर हो, वो वाला लीजिएगा। उसको लेकर आपको फिर वही प्रोसेस, बाहर से थोड़ा सा छिल लिया, उसके बाद अच्छी तरह से मसाज करिए, फिर कवर कर दीजिए। ये भी दिन में दो बार करना है। ये क्या करता है, एप्पल साइडर विनेगर ये एसिडिक होता है, तो ये क्या करता है, अंदर जो वायरस है ना वहाँ तक पहुँच गया तो उसको मार देगा, उसकी दीवार को जो पूरा किला बना है उसको भी ध्वस्त कर देगा। ये इतना पावरफुल होता है, इसीलिए कह रहा हूँ कि ये इफेक्टिव है। थर्ड रिकमेंडेशन है आयोडीन की। सिंपल आयोडीन आपको मिल जाएगा मेडिकल स्टोर में, उससे कहना भाई आयोडीन दे दो स्किन पर लगाने वाला, वो दे देगा। सेम प्रोसेस से छिल के थोड़ा सा ऊपर से आप लगा दो, स्क्रैच करना है, छिलना नहीं है, मतलब स्क्रैच करना है। उसके बाद अच्छी तरह से मसाज करके लगा दो, कवर कर दो आप। उसके बाद इसको जो है टेप से बस इतना कर लो, आप देखोगे कि कुछ दिनों में गायब हो गया आपका वॉर्ट। एक इनमें से आप ट्राई करिए, बीस से पच्चीस दिन इफेक्ट नहीं आता है तो दूसरी, फिर तीसरी। ध्यान रखिएगा ये अंदर से बाहर उग रहा है, इसलिए आपको अपने खान पान का भी ध्यान रखना पड़ेगा, वरना एक जगह सही किया फिर दूसरी जगह फिर तीसरी जगह, जहाँ पर सही किया वहाँ पर फिर आ जाएगा। इसलिए बाहर का तला भुना नहीं खाना है, ज़्यादा मीठा खाना बंद कर देना है, टाइम से खाना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ओवर वेट है तो वेट को कम करना है, एक्सरसाइज तो डेली करनी ही करनी है, बीस से पच्चीस मिनट तो करिए ही करिए।
आज वॉट हुआ है, कल दूसरी परेशानी होगी, कोलेस्ट्रॉल होगा, हाई ब्लड प्रेशर होगा। इससे बढ़िया है सिंपल जो मैं चीज़ें बोल रहा हूँ उसको आप फॉलो कर लीजिए। kapha diet आपको फॉलो करनी चाहिए। लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा kapha diet का, वहाँ से आप देख सकते हैं कि क्या आपको खाना है क्या नहीं खाना है। बहुत सारे उसमें पूरी दुनिया के प्रोडक्ट हैं, तो परेशान मत होइएगा कि अरे यार ये तो मुझे पता ही नहीं है। पूरी दुनिया के लिए है वो डाइट, तो जो आपको समझ में आता है वो आप चीज़ें खाना शुरू करिए। ये देख लीजिए क्या नहीं खाना है, उसमें आगे लिखा हुआ है क्या नहीं खाना है, वो भी आप देखिएगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए लाभदायक रहेगी। वापस आके कमेंट लिखना मत भूलिएगा कि कितने दिन में इफेक्ट आया, कौन से ट्रीटमेंट से इफेक्ट आया। यदि आपको इंटरेस्ट है ऐसे प्रोडक्ट्स यूज़ करने में जिसमें कोई आर्टिफिशियल केमिकल नहीं है, जिसमें कोई एडेड फ्रेगनेंस नहीं है, एडेड कलर नहीं है, तो आप मेरी website ज़रूर चेक करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में एक बड़ी मुस्कुराहट के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।